प्रग्राम देख रहे हैं आप रास्टेक्स और मैं हूँ आपकी होस्त मारुख पुरेशी हमारे साथ मौजूद है हमारे आनिलिस्ट जिनाब जैद हामिद साब साम अलेकुम साब व्यूवर्स आपको पता है कि हमने स्लसला शुरू किया हुआ है नेमत अल्ला शाव वली के हवाले से अल्ला के वली जिनके बारे में हम डिसकस कर रहे हैं ब्रास्टेक्स कि इस स्पेशल एडिशन में दो जो है एपिसोर जिसकी हम लोग रिकॉर्ड कर चुके हैं आज इस सरसे की तीसरी कड़ी है थोड़ा साम ब्रीफ बैग्राउंट पहले इसका ले ले लेते हैं कि हमने कहा आशिया वस्ति में जो ग्रेट गेम खेला गया था जो रॉशियन अपनी मस्को स्टेट से नीचे उतरते हुए सेंटरि अशिया में और डागस्तानार मुस्लमानों जो इस आजिए वस्ति कहला थे थे मावराउन नहर दरिया के परली पार के लाग है तो उन सारे लाखों प आखर में तर्की में सल्तान अब्दल्हमीद गुज़रे हैं, यह जो ग्रेट सल्तान खिलाफत इसमानी अस वक्स एक मैन आफ योरोप दरूर कहलाती थी, नहीं एक ऐसी सल्तान थी जो कमजोर होती जा रही थी और चारण तरफ से खिलाफत इसमानी पर हमले हो रहे थे, उसकी अब्दुल्हमीद ने अतनी तम्गा, तमाम तर कम्जोरी के बावजूद, वो इतने जलाली और हजूर से महबद करने वाले थे, जिन्हों ने फ्रेंच और व्रेटेश इंबास्टर्स को बुलाया, और मिलिट्री यूनिस्वाम में इंसे मिलने के लिए गया, और तल्वार म अब्दुल्हमीद ने उसमें जलाल से आकी कहा था, कि मेरी लाश की ओपर तुम बना सकते हो, मेरे होते वे फलस्तीन, मेरे हाथ से मुस्मानों तुमारे पास नहीं जायागा, तो सुद्दान अब्दुल्हमीद के बारे में, नहमत अलाश शाव वली ने हैरतंगेस तोर प उनका नाम लेकर जो प्रेडिक्शन जो बशारत की उनके बारे में बताया है, वो कहते हैं, कि इसलाम में एक बादशा जिसका नाम अब्दुल्हमीद होगा, इरान के शेंशाओं की तरह बड़ा आदिल होगा, या फार्सी में है अज़ बादशा इसलाम अब्दुल्हमीद के जमाने में बहुत ज्यादा साजशें खिलाफत इसमानिया के खिलाफ शुरू हो गई थी, जैसे हमने कहा कि यहुदियों जब यह देखा कि सुल्तान अब्दुल्हमीद अब फलस्तीन का इलाका हमें नहीं नहीं दे रहें, तो उन्होंने उसके बाद की साजश की, कि अब खिलाफत इसमानिया को तोड़ के छोटा करना पड़ेगा, और तोड़ने के बाद जो इलाके खाली होंगे, उसमें इसराइल की रियासत क्याम होगा, तो आप तो याद होगा कि पहली जंग एजीम के बाद इन्होंने बैलफोर्ड डेकलरेशन की थी, जो पहली जंग जीम के बाद खिलाफत इसमानिया शूट गी, और वैलफोर्ड डेकलरेशन की थी, जिसमें ब्रिटिश इंपायरलें लॉर्ड रॉस्टराइल को, जो यहूदी बैंकर था, उसको खत लेके कहा था, कि आब यहूदियों को खिशकबरी दे दीजे, कि जाद दुश्मिनी से, उस पर चारों तरफ से हमले करेंगे, उसके मुल्क पर हीले और बहाने से कबज़ा हो जाएगा, यानि सुल्तान अब्दलहमीद का जिकर वो यह करते हैं, कि ब्राओ नसारा आदा बहरसू गलू नमापन, पस मुल्के उगीरन, अजहीला उ बहाना, जो इसाई हैं, चारों तरफ से हमले करना शुरू करेंगे, उसके मुल्क के उपर, और चकर से, फ्रॉड से, फसाद से, धोका बाजी से, उसके मुल्क पर कबज़ा करते चले जाएंगे, और यह सारी केमपेन हमने खिलाफत इसमानिया के लिए, बीसवी सदी का आगाज ही कि खिलाफत इसमानिया के खिलाफ एक से, एक साद़ शुरू हो गई थी, उनने सो बारा में जो बैलकन वॉर्स शुरू होती है, बलकान की जंग शुरू होती है, और साथ साथ तराबलस की जंग होती है, यह वो वक्त होता है कि जब लामा एकबाल ने भी, वो खुबसूरा खिलाफत इसमानिया को बचाने के लिए तराबलस में जंग करती है, घाज़ियों को पानी पिलाते वे शहीद होती है, वो सारे यही वाक्यात है, कि नसाराथ चारू तरफ से, बैलकन वॉर्स में, सर्बिया, मॉंटनेग्रो और जो बैलकन के रिजियर थे, उन्होंने बग 1212 कर, यब खिलाफत इसमानिया पर इतने फसाद और इतने सादशें और घदारियां बर्पा हो चुकी थी, इस वक्त निमत अलाशाओ वली अपनी प्रेडिक्शन्स में बताते हैं कि बहुत बड़ी जंग एजीम बर्पा होने वाली है, यह फर्स वर्ड वर्ड वार की बा नुकबत, वाद, बार इशां, रा निशां, पैदा शवद, यानि जीम के जर्मनी हो जाएगी, जीम में जर्मनी, अच्छा लाइक जर्मनी, अब बेशक उस जमाने में जब इनोंने कही होंगे उस वक शायद ये नाम ना हो इन मुलकों, लेकि उन्होंने वो नुक्त रु वादी शदीद फसाद प्षैल जाएगा उसके अंदर, अब फिगर देते हैं, मतलब इस इस ताने, इस अपसलूटली मैजिंग, कहते हैं, ता चार सौल जंगी उस्तद बर मखरब, फौते अलफ, दगरु वजीम, वखासकाना, चार साल तक योरोप में ये जंग जारी रह जो उस दोर में अलिफ है, वो इंगलिस्तान, और जीम पर, जर्मनी को शिकर्स्त होगी, घदारी और धोके के साथ, और चार साली जंग जारी रहेगी, उस योरोप में चार साल लड़ाई होगी, और अलिफ जीम पर मक्तारी से फता पा लेगा, पहली जंग एजीम 1914 में पहली जंग हुई, होलनाब जंग इससे पहले इंसानियत ने कभी इतने इंडिस्ट्रियल स्केल पर गतल और गारत नहीं देखा था, अब आगे सुनिये, यानि इस इवन मोर्स ताने, राइट, फिगर देते हैं नेमत अलाशाव जाली, कि इस पहली जंग में एक करोड एक पास लोग मारे गए थे, और निमत अलाशाव जाली कहते हैं, जंग अजीम होगी, जंग अजीम वाशद, लफ्स तमाल किया है, जंग अजीम वाशद, गतल अजीम साजद, शदीद गतल गारत होगे, तबाही बरबादी होगे, यक सदो सी ओ लक, सी ओ यक लक बाशद, देखिए फर्स वर्ल्ड वार के बाद हुआ किया था, फर्स वर्ल्ड वार के बाद पूरी दुनिया में जो एकनॉमिक, पॉलिटिकल, मिलिटरी ओर्डर्स खाइम किये गए थे, खिलाफत इसमानिया तो बिलकुल कमज़र होगे थी, और पूरी दुनिया में एक तरफ रेप्रिलिजम, कॉमिनिजम भी थी, सोचलिजम, तरफ के मुखतले फॉर्म ने पूरी दुनिया पर कबज़ा कर लिया था, और पहली जंग एजीम के बाद पहली मरतबा ये थी, कि मुसल्मान इस तरह गाइब हो चुके थे दुनिया से, कि ना कोई पॉलिटिकल, ना कोई एकोनॉमिक, ना को मिलिटरी पार, ना को एडिलाजिकल पार, मुसल्मानों को तरह वजूरी थे, कुफरी कुफर था, सिवाए मक्का मदीना के, और अफगानिस्तान के थोड़े से लाके के, बाकी तमाम खितों पे कुफर अबज़ा कर तका, तो इस जंग एजीम के बाद नेमतٰलाशाब यख वजिताय जो हालात बनते हैं उसके बारे में कहते हैं, कि मश्रिक और मग्रब में काफिर हुक्मरान होंगे, और इस बयान के मताबिक यवाद पूरी को कर रहेगी, जो बात मैं कहारा हूं, यह तुम देखोगे, कि मश्रिक और मग्रब में इसलाम न काफिर हुपमरानों और ये हैरतंगेज पीरियर्ट था उस जमाने में जब ये बात ये कर रहे होंगे लोगों के लिए यकीन करना मुम्किन नहीं होगा तरी कैसे मुम्किन नहीं होगा इन्सानित की तारीफ में कभी ऐसा वक्त नहीं आया कि मश्रिक को मगर्ब में सिर्फ का अथनामिक और पॉलिटिकल और पूरी दुनिया में इस तरह काइम हो जाएगा कि मुसल्मानों का वजूद नहीं होगा नहीं होगा अच्छा मगर अगें वी और सो लूग के बाद जो जाहरन ट्रूस हो गया उसके बाद मगर्ब में आपस में तसादम काइम रहा जर्मनी जंग की तैयारियां करता रहा KI साल इनका अपस में पिस रही है एटीन से लेके पुएटीयाइट्ट थेट्ईया तकरीब यहांट एकिस साल एंकिसंता के खरीब उसके अंदर कोई पायदारी नहीं होगी, यह सुलाव होगी, मडर मुस्तकिल नहीं होगी, नारी कोई। वो बदाहें खामोश ऐसे होंगे, अगले शेयर में कहते हैं, मगर दरपरदा जंग की तयारी कर रहे होंगे, उपर से इंका ट्रूस होगा, एक तर जर्मरी ने पैसिव इंडस्रिलाजेशन और मिलिटरी प्लानिंग शुरू की, इटली उस दोर में फैसिज्जम के एक नए बिहाइं दर कर्टन वो लगए वे तयारी हो रही थी, फिर वो कहते हैं कि जीम और अलिफ दुबारा एक जंग करने की तयारी करेंगे, अब सेकंड वर्ड वार की तरफ हम जा रहे हैं, जीम और अलिफ, जियमनी और इंगलिस्तान, राइट, अब क्योंकि उस जमाने में य दोहें खामोश होंगे लिएक दरपड़ा जंग की तयारी करेंगे, जीम और अलिफ एक दफ़ा फिर, और अब सेकंड वर्ड वार की तरफ मामना जारा है, तो वीज में कहते हैं कि इस दौरान में, एक जलजला की आया चूँ, जलजला क्यामत, एक शदीद जलजला आएग और हिस्टी जो हम एठाके देखते हैं इस पिरिड में, तो 1923 में जापान में एक बड़ बड़ जलजला आता है, जिसमें तकरीबान एक छटा हिस्टा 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 जबाँ हो जआगा, तायमत कि जलजला ने आग, इस अधरा में जलजला भी आएगा, और यह जपान का नाम ली जंग हो रख दिए। और इस दौरान में इसाइयों की जंग भी शुरू हो जाएगी अब ये वो पीरिड है बिट्वी नाइटीन थिटी सेवन तो नाइटीन फॉर्टी फाइव कि जब जापान और चीन के लड़ाई भी हो रही है आप हिस्टी में अगर देखिए कि जापान एक इंपिरियल डिजाइन उसके रखता था फैलना चाहरा था तो चाइना के साथ भी उसकी एक जंग थी जो जवाने में शुरू हुई और नेरली उसी दोरा नाइटीन थर्टीनाइन में इसाईयों के दर्मान भी जंग शुरू हो गई और सेकंड वर्ट वर्ट स्टार्टेड यानि जो हम हैरत अंगेस तोर पर ये देखते हैं जिसके नतीजे में अमरीका फूर जंग में खूदना पड़ा तो जापान अपने थेटर में जापान के जर्मनी से कुल तालक नहीं था वो चाइना के साथ लगा था जापान चाइना के साथ जापने रीजिन में फैलने के लिए कोशिश कर रहा था और चूंके इसाईों के दरमियां जंग शुरू हो चुकी थी लहाज़ा उस जंग में जापान कूद पड़ा मौके से फाइदा उठाते वे विच अगें जो दो थेटर आप आपरेशन आप देख रहे थे इसीर पेसी पैसिंफिक में जो जापान आप लड़ी गई और एक यूरोप में जो जर्मीन के खलाफ लड़ी गई अकसिस पावर के खलाफ थे जर्मी एकली और उसके जो जियूप मिलक थे तो यह सारा मामला इन्हों ने जिकर किया है कि जब यह मामला जापान पहल रहा होगा तो साथ-साथ इसाई भी आपस में जंग भड़का देंगे And then he says, again, amazing, he says कि दूतरी आलंगीर जंग का आगाज पहली के 21 साल के बाद होगा Exact Figures और यह आलंगीर जंग पहली से ज्यादा महलिक होगी और यहां पे वो न्यूक्लियर की तरफ यानि अब वो यह बता रहे हैं कि यह जो Second World War शुरू होगी पहली के किस साल के बाद बिलकुल और यह इतनी डेडली होगी इसके अंदर इतने मुलिक हतियार इस्तेमाल होंगे जो उससे पहले कभी इनसान ने इस्तेमाल नहीं किया This is that spiritual intelligence जिस पे हम हरान है कि मुस्लमान military scientist ने इस्तेमाल क्यों नहीं किया इनको पहले हमारे अनलिस्स ने हमारे इस्तेमाल इसलिए नहीं किया कि जिस दौर में यह च्छप के पहली practically सामने आए कौम के वो हमारे जवाल का दौर था और हमें पता भी लग जाती है सारी बाते हैं तो हम कुछ कर नहीं सकते थे मुगल हकूमत तबाव हो रही थी खिलाफ असमानिया तबाव हो रही थी मुस्लमान मायूसी में देख तो रहे थे हालात और वाकियात को करने की ताकत नहीं रखते हैं मगर करने के ताकत हम आज रखते हैं और जो आएंदा आने वाले दोर के बारे में इन और प्रेडिक्शन की हैं उसमें हमारा रोल है उस तक हम उस लख पहुंचेंगे जब भी बैग्राउंड कवर कर लें तो कहते हैं कि दूसरी आलमगीर जंग का आगाज एकिस साल के बाद ह हत्यार इस्तमाल किये जाएंगे जहां बड़ा खुशूरत है कहते हैं दो अलिफ और रूस आपस में मिल जाएंगे नहीं दो अलिफ कौन हैं इंग्लिटान और अमेरिका और रश्या रश्या तीन हो गए क्योंके जर्मनी ने ठ्या किया कि एक तरफ उसने एक ठीटर ऑफ उसने रश्या की तरफ खुल दिया दूसरा उसने ठीटर ऑफ ऑपरेशन योरोप की तरफ खुला जहां पर इंगलिट और अमेरिका शामिल हो गए उस जंग में जर्मनी के खिलाफ रश्या के साथ में इनके अपना लिए और रश्या के साथ उन्होंने एकसिस किया कि रश् उसर दो अलिफ वो इकती हुए इसके खिलाफ बर बर अलिफ वजीम ए ऊला हम जीम सानी आना उन्होंने तेन मुलकों के खिलाफ जंग की एक अलिफ से शुरूँ होगा एक पहले जीम और दूसरा जीम पहला अलिफ कौन इलिफ नुट एक्सक्राइब और ये बाते डाक्मेंटेड हैं इन डेकेड अबो नहीं पहली जंग अजी में से पहले कि नुस्के मौजूद हैं ने मुस्वाश वली के उनके इंडर भी ये शेर मौजूद हैं वो शेर जो 19 सेंगे के हमें और 20 सदी के शुरू में जो नुस्खे हैं लोगों के पास पीपल है कॉल डिस टो टेज कि हमारे पास वो नुस्खे माजूद हैं जिमें ये सारे राकाथ होने से पहले लिखे हुए लहाद ये कहना कि ये किसी ने बाद में बनाए होंगे डिसल में एक सेंस तो दो अलिफ इंगलिस्तान और अमरीका रूस और इतली और जर्मी जापाइन सब पर ये हमला आवर होंगे तो ये जीव अगरीब है तो फूरी सेंस लोगाट की जो थेटर और आपरेशन और फोर्सेज हैं ये आपस में खेल कर रही है अब एक बात और नोट कीजे कि चुके अंग्रेज इंगलिस्तान यहां हकूमत करता था हिंदुस्तान पर तो बहुत भारी तादाद में हिंदुस्तान के मुसल्मानों को भरती किया गया अंग्रेज़ों की तरफ से लड़ने के लिए करड़ल मुहम्मद खान जिन्होंने बड़ी खुशूरत किताब बजंग आमद लिखिये लिए फाइनस बुक्स ऑफ मिलिटरी हूमर 1937-39 वगरा में इन्होंने पार्टिसपेट किया बजंग आमद इस अ बुक वर्थ रीडिंग मिलिटरी हूमर की किताब जिसमें उन्होंने उस सारे वाखियात लिखे हैं कि किस तरह इंडिया से हजारों की तादाब में फौजें जो थी पूरे एफ्रिकन थेटर में, यूरोपियन थेटर में या बर्मीज थेटर में अंग्रेज इनको लांच कर रहे थे और पूरी दुनिया में जा जा कि ये दूसरी जंग एजीम लड़ रहे थे मुसल्मान आज भी अगर आप लहोर के मिजियम में जाएं लहोर का जो जाएब घर है तो वहाँ पर उन्होंने कुछ कटबे लगा के रखे हुएं दिखाने के लिए कि ये कटबे अंग्रेजों ने पहली और दूसरी जंग एजीमों के बाद पूरे हिंदुस्तान के हर गाउं में लगा दिये थे जिस गाउं से लोग गएट से जंग करने के लिए और उन पर लिखा हुआ है उन कटबों पर लिखा हुआ है निस विलिज हंडर्ड पीपल वेंट वर उनली नाइन रिटर्न यानि इस तरह का उन्होंने कटबे लगा लगा के पूरे हिंदुस्तान में लगाए हुए थे हर गाउं में तो कुछ कत्बे अब लहुर म्यूजियम में रखे हुए को जा के देखना चाहे तो वो देख सकता है तो लाकों के तादाद में मुसल्मानों ने उस जंग में शरकत की यहां से भरती करा करा के मुसल्मान भी गए इन पियंट के लाते हैं पंजाबी मुसल्मान जो गरेदन अपनी बुक्स में लेखा लेकिन उसके बाद जो उनकी पूरे हिंदुस्तान से मगर ये लाइल्म होंगे इस बात से कि उनकी इमदाद बिकार जाएगी अजिन वर्क फोर्स के तोर पे आक्ट करेंगे लेकिन राइगा जाएगी बिकार जाएगी इमदाद हिंदिया हम अज हिंदु दाना बाशन लाइल्म जी के बाशिद आई जूमला राइगाना हिंदुस्तान के लोग भी बहुत मदद करेंगे इस जंग में लाखों की तादाद में जाने गई अंग्रेजों ने इस जंग में जिस तरह जोंका है कैनन फॉर्डर के तोर पे वो जंगें जो खतरनाक होती थी वहां लाखों के तादाद में इंडियन ब्रिगेड्स भेज़ दिये जाते थी और वो मारे जाते थे वक्षियों की तरह और जब रस्ता साफ हो जाता था फिर बिडिश और यूर्पियन फोर्स जाते थी उस अलाके को क्लियर करने चलिए तो ये एक बिल्कुल बेकार जंग थी जिसमें मुस्लमानों को जहूंका गया पूरी दुनिया से लेकिन फिर वो आगे बताते हैं यहां पर नेमत अला नाव कामज इंटु टु टिक्नालोजी साइड अफिन को नापने वाले होते हैं ऐसा असलाह जो मैदान में क्यामत वर्पा कर देगा उस जमाने के मशूर साइंटिस्ट अपने जमाने की फाइनस टिकनालोजी बनाएंगे जो दुनिया को वेपन्स आफ मास डिस्ट्रक्शन की तरफ लेगए जो और जो इवन कंवेशनल वेपन में भी जो बामर्स फाइटर्स जिसने इन शे सालों में पूरी दुनिया को वह वार टेकनालोजी दी जो आज भी इस्तिमाल हो रही है तो कहते हैं कि उस जमाने के मशूर साइंटिस्ट इन वह लोग साइंटिस्ट हैं तो ऐसे इसे हथियार बनाएंगे कि जो लिटरल लगेगा ऐसे कि जैसे आस्मान की बजली को नापसे है और दुनिया में तबाही होगी होगी जिसकी बिना पर ये हंदुस्तान छोडने पर मजबूर हो जाएंगे कितना जबर्दस किंफूशन और पूरा जो रिजल्ट वार के नतीजे में ब्रिटिश इंपाइर विल बिकम सो वीक कि वो मजबूर हो जाएंगे जिसे इंडिया को ये कहा करते थे कि ये हमारे ताज का एक हीरा है वो इनको छोड़ना पड़ेगा and this is exactly what happened. कायद आज़म 1940 में जब पाकिस्तान रिजलूशन पास होती है उस वक्त तो ब्रिटिश इंपाइर वाज एट इट्स पीक. मुसल्मानों के खाब में नहीं था कि साथ साल में पाकिस्तान बना लेंगे. लेकिन इस जंग के नतीजे में इतनी इस तबाही के नतीजे में जो को ब्रिटिश इंपायर को हुई इसी बात नहीं है कमजोर तो हुए ना वो जैसे कि नहीं नहीं दूटाइप करोण इंसान रहे होंगे लेकिन लाकों की तदाद में तो ब्रिटिश इन भी मारे बिल्कुल अब उनका भी सारा एसेट खतम हो विसोर्सिस खतम हो गयते हैं वो भी मक्रूज थे अमेरिकन फैडल रिजर्व वैंकर्स के इतने कम्जोर हो चुके थे बिर्डिश एकॉनमी का हाल इतना तबाह हो गया था जब वो खुद इसकाबल नहीं थे इनके मिलिटरी इनके एकॉनमी के वो अब बराहरास कंट्रोल करक कि अंगरेस इंडुस्टान चोड़ कर चले जाएंगे कहते हैं इसाई हिंड़ोस्तान को छोड़ जाएंगे अपने आप छोड़ जाएंगे जाहरे कुछ जंग करके तो अंग्रेज़ों को नहीं निकारा गया यहां से मगर फ्रॉड से धोके से मकर से एक बहुत बड़ा फ और जिस तरह पाकिस्तान की तक्सीम की हिरो ने जाते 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 उन्होंने पाकिस्तान आर्मी के रिसूर्सिस रोक लिए पाकिस्तान की हुकूमत के फंड्स रोक लिए जिस तरह जो एसेट्स जो हिस्से पाकिस्तान को मिलने थे वो सारा पैसा रोक लिया दिया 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 बुर्दासपूर का इलाका जो पूरा कश्मीर को आठरी थी रूट था हमारा कश्मीर का वो धोके से दे दिया गया हिंदू को कि अंग्रेश छोड़ के चले जाएंगे लेकिन जानलेवा खत्रात और फसाद और फितने बीच में छोड़ के जाएंगे फिर ये कहते हैं कि हिं मुसल्मान अपने घरों से नकलते हैं सुर्फ पचास लाक पाकिस्तान पहुंच पाते हैं जिस तरह पाकिस्तान बनते हुए लाकों मुसल्मान कतल किये रहें। जो खून बहा है तारीख इसलाम में इतने कम असे में विदिन सिक्स मन्स सेवन मन्स इतने थोड़े अरसे में इतने मुसल्मान 14 साल के तारीख में कभी शहीद नहीं हुए जितना पाकिस्तान बनाते वे डेली से ट्रेने निकलती थी और पूरी पूरी ट्रेन जबा होती थी लाहर पहुंचती थी और जितनी ट्रेने निकलती थी एके पिशे वहाँ लाहर में तरिफ लोगों का काम ये था कि लाशें रफना जिस तरह मुसल्मान कटे पटे टूटे पूटे अपने घर बार जमीने जादादे छोड़ छोड़ कर पाकिस्तान पूंट रहे जे पहले ब्रिटिश, हिंदू, गुर्खा, और सिक टुट बूला के सैटल कर दिया था कि पाकस्तान मुसल्मान तो जाते जाते इस तरह काटके फेको और मुसल्मान फॉर्सेस जो दुनिया में पहली वही ती उनको बिलाया ही नहीग गया इंडिया कि आके मुसल्मानों के प्रोटे के घैज और घजब से बेगार हो जाएंगे अक्सर मुसल्मान यानि महाजर हो जाएंगे यह माइग्रेट करने पड़ेंगे और मुसल्मानों की घेरत और मामूस को बहुत नुक्सान होगा देखिए इस माइग्रेशन में जमीन गई हमें कोई प्राउब्लम ही है उकूमत हो गए होगी लेकिन वही हैं बड़े दुख से कहते हैं जो नुक्सान मुसल्मानों की इजद और नामूस का होगा वो इतना शड़ीद होगा कि इससे पहले कभी मुसल्मानों ने इतना बड़ा नुक्सान नहीं उठाया पाकिस्तान बनते वाक्त जो कुर्बानिया दे इसमें डॉक्मेंटरिस भी हैं हमने भी प्रोग्राम की हैं इसके उपर पहले लेकिन हर दफ़ा जब उस पाकिस्तान बनने की शायतों और कुर्बानियों को हम देखते हैं हमको इस तदर रुहारी तकलिफ होती है इस बात पर निमत उला उसी बात को कहते हैं कि अक्सर मुस कहते थे कोई मुसल्मान जिन्दा इस पंजाब से उताव पाकिस्तान नहीं पहुंचे गा सतर हजार ऐसी हजार किलो मेटर का इस पंजाब का एरिया एक मुसल्मान जिन्दा नहीं बचा वहाँ पच्छन हद्पों में नहीं एक ऐसी दर्दनात तारीख हो लेकिन उसके अब आखा जहां पर हमेशा से बस्ते आएं यह हमारे बुद्रगों के वह लाके हैं कि जो मुसलिम मिजॉरिटी एरिया जहां पर जब भी अफगानिस्तान और इरान से मुसल्मान आएं उन्हों नहीं आप पॉपलेशन यहां बढ़ती गई हमारी और मुसल्मान आते थे इ पर मुसल्मान हिंदुस्तान से हिजरत करके अपने बुद्रगों और इसलाफ के अलाकों में अबाद होंगे जाके और फिर सजा और मुस्किल परेशानी और आजमाईश के बाद मुसल्मानों के एक नई तकदीर जाहर होगी यानि नाव वी हैव मेड पाकिस्तान और अब बनने के बार जो वाकियात होंगे जो मुसल्मानों की तकदीर जाहर होगी आने वाले दिनों में आने वाले अगले हफ्तों में इन्शाला हम निमत अला की उन खुशखबरियों बशार्तों वार्निंग्स और फिर जो प्रेज़न दौर को डिसकस करते हैं जो फ्यूचर होन पिर कोई दलील जवाज़ नहीं है कि इनसान ये कहें कि ये ये फेक है ये बनाई गई हैं जब कि यहां पर बहुत डिटेल तरहीं हैं कि जबके हुजूर की आदीस में आइंदा आने वाकियात में इनी बातों की तस्दीख करते हैं जब हुजूर घजब लेहिं की बशार् तो आज पाकिस्तान बनाया इंशालला आइंदा प्रोग्रामों में हम 47 के बाद जो खुश्खबरिया प्रोडिक्शन या बिशारते हैं हम उन्पे बात करें। लेंड माक्स की बात कर रहे हैं बड़े बड़े इवन्ट की जैसे उनोंने 47 से पहले तक के वाकशाफ में जइनल सहीं। बता जिया कि यहीं बन्ट हो एक पिच्चर तारीख की बनती जाती है तो 47 के बार भी उन्होंने लेंड मार्क्स दिया है कि पाकस्तान बना फिर मुसल्मानों की क्या तकदीर शुरू होगी हमने क्या खलतियां की फिर उसके रतीज़ में पाकस्तान तूटा फिर उसके रतीज़ में क्या हुआ इसी तरह आगे पूचर बना बना लेंड मार्क्स हैं लेकिन वो लेंड मार्क्स हिस्ट्री के 30, 40, 50, 60 साल में हमें पूरी तारीख बता देते हैं कि आएंदा होने वाले इवेंट्स में मुसल्मानों का रोल क्या होना चाहिए वो इन्शाला आएंदा आप लोग भी इसका बिस्टबरी से एंपजार कर रहे होंगे इसके लिए आपको वेच करना पड़ेगा ब्रास टैक्स की अगली एपिसोड तक तब तक इजाज़त दीजिएगा अलाहाफ़ाद